नवस्कार मैं हो नीलू तो इस्रेल और लेब्डन के बीच क्या महा युद्ध की शुरुवात हो चुकी है क्योंकि इस्रेल ने अब तक का सबसे बड़ा एस्ट्राइट लेब्डन पर किया है वही अगर लेब्डन की बात की जाए हिजबुला की बात की जाए तो उत्री इस्रेल में हिजबुला ने भी जबर्दस तरीके से रोकेट डा गए है अब क्या आने वाले एकाद दो दिन में कोई बड़ा हमला कोई बड़ा युद्ध देखने को मिल सकता है इसी पर बात्चित करने के लिए मैंग मेरे साथ मेरे सह्यों की जुड़ गाई है मैंग इस्राइल ने अब तक का सबसे बड़ा एयर स्ट्राइक लेब्नन पर किया है यानि हिजबुला की कबर तोड़ने की कोशिश की गई है तो क्या आगे आने वाले एकाद दो दिन में हम कोई बड़ा युद्ध देख सकते हैं हिजबुला वर्सिज इसराइल देखें नीलू जिस महा युद्ध की आहट हो रही थी कई दिनों से ऐसा लगता है कि अब ये वार शुरू होने वाला है और बिल्कुल दर्वाजे पे वार आके खड़ा हो गया है हम अगर कल बीती रात की बात करें तो इसराइल की तरफ से जबरदस्थ हमले हुए हैं लिबनन में बलकि शायद पिछले कुछ वक्त की सबसे बड़ी एर स्ट्राइक इसराइल ने लिबनन में की है वहीं दूसरी तरफ हिजबुला ने भी तापड तोड रॉकेट से हमले किये हैं उत्तरी इसराइल में हम सबसे पहले जो इसराइल के हमले हैं उसकी बात करें देखिए कल रात को असल में हुआ ये कि ऐसा बताया जा रहा है कि उत्तरी इसराइल पर लिबनन की तरफ से काफी सारे रॉकेट्स हिजबुला ने फायर किये देखिए हमने देखा कि पिछले 3-4 दिनों में जो अटैक्स हुए लिबनन में पहले पेजर अटैक हुआ फिर वॉकी टॉकीज में अटैक हुए लेप्टॉप्स में अटैक हुए उसके बाद ऐसा बताया जा रहा है कि कल रात को हिजबुला की तरफ से काफी सारे रॉकेट्स जो है वो बदला लेने के उदेश से फायर किये गए उत्तरी इसरेल पे और उसके चंद मिन्टों के बाद ही आईडियेफ ने बड़ी एर स्ट्राइक की है लिबनन में और बताया जाता है कि करीब सौ ठिकाने हिजबुला के जो है वो तबाह कर दिये गए हैं और करीब सौ रॉकेट बैरल्स जो है वो इसमें बरबाद हो गए हैं तीस मिजाइल लाउंचर्स जो है वो पूरी तरह से तबाह कर दिये गए हैं बताया जा रहा है कि ये इस्राइल की तरफ से, आईडियेफ की तरफ से पिछले कुछ वक्त की सबसे बड़ी एर स्ट्राइक है. अचा एक गौर करने वाली बात निल्यू ये भी है कि नसरल्ला जो है हिजबुला के चीफ है, ये कल भाशन दे रहे थे, एड्रेस कर रहे थे, इसमें इन्होंने कहा, इसमें जो नसरल्ला का कहना है, मैं आपको बताना चाहूँगा, कि इन्होंने कहा कि इस्राइल ने इन हमल के साथ सारी हदे पार कर ली है, ये जनसाहार लिबनन के लोगों के खिलाफ इसराइल की जंग की शुरुआत है, देखिए नसरल्ला खुद ये कह रहे हैं कि एक प्रकार से ये जंग की शुरुआत हो चुकी है, इसके अलावा उन्होंने इसराइल को धमकी देते हुए का है कि पिछले दो दिन में जो हमले हुए उसके लिए इसरेल को कड़ी सजा दी जाएगी अगर इसराइली सैनिक दक्षनी लिबनन में घुसते हैं तो ये हिजबुला के लिए बदला लेने का एतिहासिक मौका होगा देखिए जब ये नसरल्ला भाशन दे रहे थे गौर करने वाली बात ये भी है जब नसरल्ला ये एड्रेस कर रहे थे भाशन दे रहे थे उसी समय इसरेल के तीन फाइटर जेट्स लिबनन की सीमा के अंदर मन रहा रहे थे यानि देखिए ये पूरा इलाका जो है वो एक नए बहुत बड़े युद्ध की तरफ बढ़ रहा है जिसकी हमें कह सकते हैं कि एक प्रकार से शुरुआत भी हो चुकी है अगर हिजब ल्ला की बात की जाए जिस तरह से लकता लेबनन में हमले हो रहे हैं तो अब ऐसे में आप क्या देख रहे हैं हिजब ल्ला और इरान और बाकी प्रॉक्सिस की बात की जाए तो किस तरह से अब ये लोग आगे आने वाले दिलों में अपनी स्रेटिजी प्लान कर सकते हैं देखिए नीलू मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये पिछले चार-पांस दिनों में जो लिबनन में हुआ जिस तरह से अटैक्स हुए पेजर अटैक हुए वाकी टॉकीज में अटैक हुए जो ये इलेक्ट्रोनिक वार था उसके बाद से बदले की आग जो है बहुत जादा है हिजबुला के अंदर बहुत जादा गुसा है वो इसरेल पे हमला करने के लिए लड़ा के उसके बिल्कुल तयार है और इसी क्रम में देखा जाए तो बीती राज जो है वो एक बार जबरदस रॉकेट अटैक्स हुए उत्तरी इसरेल में हिजबुला का दावा है कि कई सारे इसरेल के जो सैनी कड्डे हैं वो तबहा कर दिये गए है उसमें कई सैनेकों की मौत भी हुई है लेकिन अभी इसरेल इस बारे में कुछ कहने को तयार नहीं है और इसके फॉरन बात इसरेल की तरफ से जो है वो स्ट्राइक की गई अब देखिए जो हम गाजा के साथ गजा के साथ जो में हाला जो हम देख रहे थे जिस तरह से इसरेल अटैक कर रहा था लगातार गजा में और हमास और इसरेल का वार चल रहा था अब वो कोशिश जो है पूरी तरह से फेल होती नजर आ रही है अब कुलमिला के मामला ये है कि देखिए हिजबुला अब भारी दबाव में है जिस तरह से अटैक्स इसरेल की तरफ से हुए पहले तो इलेट्रोनिक वारफेर अटैक्स कहा जाया इसे उसके बाद वीती रात को जो एर स्ट्राइक हुई है ये बहुत बड़ी एर स्ट्राइक है इसमें हिजबुला के सौ से ज़्यादा ठिकाने तबाह हुए है और इतना ही नहीं आप देखिए वेस्ट बैंक में भी बिती रात जो है वो बहुत जबरदस स्ट्राइक इसराइल ने की है IDF ने की है IDF ने किसका वीडियो भी जारी किया है उस वीडियो में इसरेल ने दावा किया है कि करीब साथ जो है फिलिस्तिनी लडाके जो है मारे गए है इसमें तो चाहे लिबनन हो चाहे वेस्ट बैंक हो इस्रेल जो है बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है और ऐसा लगता है कि एक प्रकार से एक बड़े वार की शुरुवात इस्रेल ने कर दी है अब आगे क्या होगा ये एक बड़ा सवाल है ऐसा अंदेशा जताय जा रहा है कि हिजब हिजबुल्ला की तरफ से एक बार बदला लेने की बड़ी कोशिश हो और हम आज रात को फिर देखें कि उत्तरी इस्रेल पे खास तोर पे जो है वो बड़े स्ट्राइक हो सकती है देखिए नस्रल्ला ने पहले भी कहा है कि जो उत्तरी इस्रेल है वहाँ पे अगर लोग च हो सकता है कि बहुत बड़ी स्ट्राइक इस्राइल के उपर हो जाए आपको बताना चाहूंगा कि इस्राइल के जो रक्षा मंत्री है योव गिलिंट उनकी तरफ से एक बयान आया है उन्होंने कहा है कि यह पूरा युद्ध है यह अब एक नए चरण की तरफ बढ़ चुक हमने अभी देखा था हाली में युती की तरफ से जो है मिजाईल स्ट्राइक होई और वो इस्रेल की धरती पे गिरी भी तो यह एक बड़ी बात थी तो अब हो सकता है कि प्रोक्सी की तरफ से कोई बड़ी बैठक हो और एक नए स्ट्राइजी बनाई जाए इस्रेल को बढ़ती है यह एक देखने की बात होगी लेकिन इस पूरे लिहास से अगले एक दो दिन इस लिहास से बहुत इंपोर्टन्ट है कि क्या हिजबुल्ला किसी तरह की पलटवार की कारवाई करता है या इस्रेल की तरफ से अगला कोई कदम क्या होता है देखिए पहले पेजर attacks होते हैं अगले दिन जो है walkie talk की electronic devices में attacks होते हैं और उसके बाद air strike होती है तो यह ऐसा लगता है कि यह एक तरह से एक बिल्कुल strategy के साथ इस्रेल आगे बढ़ रहा है और strategy के तहत यह attacks हुए हैं अब इसमें अगला कदम क्या होगा इसके लिए थोड़ा सा पूरे रीजन से तो अब कुछ कुछ ऐसा ही होता दिखाई दे रहा है तो अगले 24-47 घंटे यह बहुत एहम होने जा रहे हैं यह तै कर देंगे कि यह पूरा मामला जो है वो क्या किसी बड़े वार की तरफ आगे बढ़ता है या नहीं